बॉल्वूर आक्ट्रोस दिया मिर्जा जो भले ही पिछले काफी बग से बॉल्वूर में नजर नहीं आई है कि आए दिन वो ख़बरों में पनी करती हैं हाली में दिया मिर्जा एक इवेंट पर पहुँची थी मैजिक बस के इवेंट पर पहुँची थी जहां बत्रों ने गरीब बच्चों को लेकर कई बड़े बड़े बाती बोरी हैं तो कि दिना देरी किये देखिये क्या कुछ खास रहा हमारे इस वीडियो में माजिक बस के लिए जितना भी अच्छा कहा जाए उतना कम है क्योंकि जो बहतरीन काम मैथ्यू और उनके टीम मेंबर्स करते हैं वो शायद ही को कर पाता है हमारे देश के गरीब बच्चों को गरीबे से निकालना एक ऐसे मुकाम तक ऐसे मन्जिल तक पहुंचाना जहां पे वह फुद्दार बन सके एकनॉमिकली एमपावर्ड बन सके सोशली अवेर बन सके यह बहुत बड़ी बात है और पिछले छे साल में ही उन्होंने कुछ नौ लाग बच्चों को के जिंदगी में और उनके वास्तविक्ता में बदलाव लाया है और यह बहुत बड़ी बात है मैं बहुत कुछ हूँ हूँ आज यहां पर होकर इस में चुडियों में क्या कहने चाहेंगे आपकी अपना दूरतर खांचना से लगसे बड़ी बात होगी है वहां से बच्चों को भी बात होगी है और यही उनकी सबसे बड़ी खूबी है लेकिन यह सिर्फ प्लेइंग फील्ड पर बच्चों को नहीं सिखाते हैं वो सारी जो बच्चों की एको सिस्टम है उन तक भी पहुंच पाए क्योंकि अगर बच्चा खेल के मैदान में कुछ सीख रहा है लेकिन उसके घर पे उसके माबाप या उसके आसपडोस वाले उस बात को नहीं समझते उस वैल्यू सिस्टम को नहीं समझते तो फिर बच्चे क के जिन्दगी में कॉन्फिक्ट क्रियेट हो सकता है तो उनकी कोशिश यही रहती है कि वो कम्यूनिटी के साथ काम करें माबाप के साथ काम करें बच्चों के साथ स्कूल में काम करें बच्चों के साथ तो यह जब काम साथ साथ होता है तब इन बच्चों के जिन्दगी मे असली बदलाव आता है इसके अलावाज ऑक्षण भी है क्या पी ये ऑक्षण एक ऐसे शाम का उधारन है जहां पर जो लोगों के पास उपर वाले का दिया हुआ सब कुछ है वो साथ में खटा होकर यही कोशिश करते है कि इन बच्चों को वो सहायता दे पाए उनकी गरीभी मिटा पाए उनकी जिंदगी में बदलाव ला पाए तो Magic Bus के जितने भी लोग है वो इस शाम के लिए बहुत शुकर गुजार है क्योंकि इस रही जेनरोसिटी उफ टेपल वो अटें इस ऑक्षण को बचेंगे जितने बच्चेंगे लिए कर दो आए जाए के लिए भी जायख कर दो